सलाम वालेकुम ये मुद्दे का अभी भी सबसे बड़ा सवाल अनांसर है सवाल है कि क्या आपा पैसा देगी इस सवाल का जवाब देने के लिए कुछ पॉइंट्स एक्चली कंसिडर करना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले तो ये जो भी रीसेंटली हीरा ग्रूप के सैलरी के लिए एक कडूर का विड्रॉल मांगा गया और मन्जूर हो गया ये बहुत बड़ा ही मतलब क्वेस्चन मार गये पूरे केस में बैंक में ऐसा कहा गया था ऐसे मालूम हुआ के उननीस कडूर बाकी था ये उननीस कडूर में से पांच कडूर चले गए गैरंटी के तौर पे और उसके बाद एक कडूर अभी सालरी के हिसाब से निकाले गए तो छे कडूर कम हो जाते हैं तो मतलब तेरा करोड बचते हैं समझो के अभी और एक भी बात फैल रही है, ग्रूप में, वाट्सअप में, सोशल मीडिया में, के भाई, एड्वोकेट विनीद दान्दा ने ये कहा है, के पांच करोर इसमें भी डिपॉजिट कर देंगे हम मुंबई में, तो तेडा करोर में से फिर पांच करोर अगर कम हो जाएंगे, इस पर मतलब हमें ये नहीं समझना है के ये वाकई में ये ऐसा होगा, क्यूंके अड्वोकेट विनीद दान्दा साथ जो है, वो सिर्फ और सिर्फ हीरा ग्रूप और कमपनी के रिप्रेजेंटेटिव है, मतलब ये बले ही वो उनके साथ इतने पंदरा साल दस साल तक उनको जानते हैं, उनका रिलेशन है, जो भी है, लेकिन हम ये उनकी बातों को, कोट ओफ लौ में, सीरियसली नहीं लिया जाएगा, बिकोज वो आगे चलके वो हड भी सकते हैं, इस केस से विड्रॉ कर सकते हैं, और ये भी बोल सकते के, मुझे तो मेरे क्लाइंट जो कहा, वो ही मैंने आपको कहा, तो आप, you know, he is not answerable, आप उनसे पैसा नहीं मांग सकते हैं, तो question फिर भी ये ही रह जाती है, क्या आपा पैसा देगी, तो इसका जवाब पाने के लिए हमें actually एक calculator का सहारा लेना पड़ेगा, और इससे पहले मैं कुछ ये बताना चाहता कि जब हम छोटे थे हैं, हमारे वालिद साब ये कहते थे कि भाई, you know, you need to be strong in maths, okay, in order to survive, आप survival के लिए, आपको इस दुनिया में जीने के लिए, आपको कम से कम mathematics तो बहुत अच्छा होना ही चाहिए, आगे बढ़ने के लिए भी mathematics बहुत काम आता है, तो do your maths first, तो हम ये सबसे पहले तो जो कहा जाता है कि दो लाग इंवेस्टर्स है, दो लाग नहीं है, मेरे हिसाब से उससे भी ज्यादा होंगे, लेकिन जो statements आई है बार, advocate veneer danda के तरफ से और लोगों के तरफ से जो अभी मान रहे है लो कि दो लाग इंवेस्टर्स है, मान लो कि उनमें से स सिर्फ फाइपरसेंट, सॉरी मैं इसमें से कुछ पुराने इंवेस्टर्स है, जिनके अकाउंट्स तक्रीबन अल्मोस सेटल्ड है, कुछ परसंटेज ऐसा है जो बहार भी नहीं आएंगे, ये सोचके के बही टाक्स का प्रब्लम होएगा, हमारा अकाउंट्स है, जिनके में बहुत पैसा है, टाक्स है, तो उनको भी जाने दीजे, और कुछ परसंटेज ऐसे हैं, जो पुलीस को अप्रोच करने में डरते हैं, कौन पुलीस कोट कचरी के चक्कर में जाएगा, और ये ऐसे भी लोग है, जो बोलते हैं कोट कचरी से कुछ होता नहीं है, जाने दो तो ये लोग भार नहीं आएंगे, और इसमें से फिर भी कुछ परसंटेज लोग ऐसे हैं, जो अभी भी गुमराही में घूम रहें कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, जिनको न्यूस के बारे में ज़्यादा पता ही नहीं है, तो हमने ऐसा समझ के ये लिया है, कि समझ लो जो जो प्रहिए तो समझ लो जो खर किने ये चार लाख पर हेड कर लाख हुआ तो हम फाली की निकाल थे हैं, तो ये खらप हेड केक है तो इन्टू 10,000 तो यह होता है हजार, दस हजार, एक लाक, दस लाक, एक कडोर, दस कडोर, तो यह 10,000 लोग, 5% of 2,05% की लोग को अगर पैसा वापिस देना है, हीरा ग्रूप एंड कम्पनीज को, तो उनको हर महिने 10 कडोर देना पड़ेगा, वो भी कम से कम एक साल तक, इसक इनको वापिस देना पड़ेगा, अब एक कडोर सालरी नहीं दे पा रहे है, यह लोग, और दो लाक के 5% इन्वेस्टर्स लोग को, मतलब 10,000 लोग को, अगर यह लोग महिने महिने का 10 कडोर देने का सोच रहे है, तो यह पॉसिबल कैसा है, कैसे दिखनी रहे है, कुछ होन होने जैसा नहीं दिख रहा है, 120 कडोर इनको चुकाना पड़ेगा, तब जाके यह 5% लोगों का पैसा निकल जाएगा, 10 कडोर इन्टू, 12 ले लो, 120 कडोर, सारी, मैं काल्कुलेटर में बहुत खराब हूँ, तो 120 कडोर इनको देना है, मान लो, 10% लोग वापिस आते हैं, तो 20,000 इनको भी at an average 10,000 पर मन्त अगर देना है, तो यह हो गया, 20 कडोर, 20 कडोर पर मन्त इनको देना है, वो भी एक साल तक, 240, तो अभी तक, you know, हम यह लेके चलते के सिर्फ 5% लोग भार आएंगे, उससे जादा लोग भार नहीं आएंगे, तो 240 कडोर या 120 कडोर इनको द 120 कडोर वापिस देना, यह 10 कडोर महिने का साल का 120 कडोर, उसके बाद तो सब खादम, बहुत सारे लोग नहीं आएंगे जाने तो, 120 कडोर देना मुश्किल है, नहीं, मुश्किल नहीं है, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज है, यह बेच के दे सकते 120 कडोर, उसके बाद भी बच जाएंगे 100-800-200 कडोर, और पूरी की पूरी फैमिली जो है, दुबई या कोई, जहां पे भी उनको अच्छा लगे, वहां पे बाकी के पैसे से सेटल हो सकती है, और वहां के जो इन्वेस्टर्स है, उन लोग जाने, तो यह पॉसिबिलिटी है, कि 5% लोगों को पैसा उनका वापिस मिल जाए, या 10% लोगों को भी पैसा मिल जाए, और जिन लोगों को यह हिसाब किताब समझने में समझो थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो कोई बात नहीं, आगे चलके आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, यह 120 कडोर या 240 कडोर 5-10% पॉब है के नहीं है, वो भी एक सवाल है, बरावर, ओके, अगर हीरा ग्रूप एक पॉंजी स्कीम नहीं होती, तो फिर कोट को सैलरी के हिसाब से एक कडोर निकालने की दरखवास दे, लोग ने की क्यों, इन लोग के जो existing businesses है, जो non-Ponzie businesses है, क्या उनमें इतना sufficient फाइदा नहीं हो लोग को, तो उनलों के existing halal business है, उनलों के 120 कडोर कैसा भरेंगे, obviously इनकी property seize करने के बाद, इनकी property को बेचने के बाद, तो फिर से सवाल उठता है, वही सवाल, पुराना सवाल, क्या आपा पैसा देगी, तो उसका जवाब ये है, कि भाई, बिना property बेचे, बिना ये सब कानुनी कारवाई करे, आपा पैसा नहीं दे सकती है, सिर्फ हीरा गोल की properties बेच कर investor के पैसा वापिस मिल सकते है, इसके इलावा आपके पास और कोई option नहीं है, या एक ऐसी बात हो सकती है, कि 161th bank account इनके पास है, जिसमें 200-300 कडोर रुपया भी भी जमा है, जिसमें से आपा भार आएगी, वो account disclose करेगी, और सबको वो पैसा देगी, हो सकता है, इस 161th account में अर्वो खर्वो रुपया हो, जैसे बहुत सारे जो अभी भी बैठे हो है, ये सोच रहे कि आपा पैसा देगी, तो बहुत सारे पैसे इसमें हो, अगर ऐसा है, कि 161th account है, और इसमें बहुत सारे पैसे हैं, आपा भार आके पैसा देगी, तो भी ये सवाल उठता है, तो भई आपने पैसा देने में इतना डीले क्यों किया, अगर फिर से ये लोग कहेंगे, कि भई RBI और GST का ये बहाना लेके आएंगे, तो बहुत पहले ही फेल हो चुका है, अगर RBI का वि पैसा नहीं दे सकती, या तो नहीं देना चाहती, ये दोनों हैं, अब दूसरी बात ये है, कि बहुत सारे हमारे मुसलमान भाई लोग जो भी ये भाई बहन ऐसे हैं, जो मानने को तयार नहीं है, कि आपा पैसा नहीं देगी, या आपा की नियत खराब है, या ऐसा ये जो मानने को तयार नहीं तो उसका जवाब ये है कि ये जो नोहेरा शेख आपा जो है इनकी आपा ये हमेशा ये कहती है अपने स्टेटमेंट्स में हमेशा कहती है इंशालला माशालला दुआए करती है इसलाम की बाते भरी हुई रहती है इनके statements है तो जिन लोगों ने ये बाते सुन-सुन कर इसमें पैसा लगाया है उन्हें अपना investment जो है वो अल्ला की मर्जी समझ कर लगा दिया अब ये लोग ऐसे लोग जो अल्ला की मर्जी समझ कर यहां पे लगा दिया ये मानने कोई तयार नहीं कि अल्ला उनके साथ गलत होने देगा ये investors की जो नियत है ऐसे लोगों की नियत है ये बहुत ही सही नियत है और हमारे में कहावत है कि भई जैसी नियत वैसी बरकत तो obviously ये जो expectations अभी चल रहा है ये आपा से नहीं चल रहा है ये अल्ला से चल रहा है ये जो जितने भी भाई लोग है जिन्होंने अल्ला को हाजर नाजर करके अच्छे काम के लिए कि हलाल ट्रेड होगा इंटरस्ट्री वर्ल्ड होगा उन्होंने जो पैसा लगा है इनकी नियत पर कोई शक नहीं कर सकता है कोई शक नहीं कर सकता, ये एकदम ठीक है, ये इमान वाले अल्ला के बंदे हैं, जिन्नोंने ऐसा किया है, और लेकिन और ये जो लोग है ये सवाल का जवाब भी नहीं ढुट रहे हैं कि क्या आप आप पैसा देगी, उन लोग सिर्फ ये पूछ रहे हैं, अल्ला से पूछ र रहा है वो अल्ला पर ही भरोसा रखता है वो कोई क्या आपा पैसा देगी वाला सवाल नहीं पूछेगा लेकिन ये जो भरोसा है कहीं ऐसे लोगों का ये भरोसा अल्ला पर से भी तूट रहा है मेरा एक कन्वर्जेशन में मुझे याद आया और मैंने पहले भी बोला था किया था और ये कहा कि भाई क्या होगा मैं बहुत मुसीबत में हूँ अभी क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए मैंने उनको समझाया क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते और किसी में भी ज्यादा होप नहीं दिक रहा था उनको भी और मुझे भी तो मैंने लास लास में र गर तूटने पे है, जिनके रिष्टे बरबाद होने पे है, जो अपने इलाज नहीं करवा सकते, जो अपने उस भाई को मुँ नहीं दिखा सकते, जिनको इन्होंने इन्वेस्ट करने को कहा, यहनो हीरा ग्रूप और कंपनीस में, और यह लड़ाई उस आदमी की है, जो माशालला यह हलाल काम कर रहे हैं मस्जिद में, इन लोग ने मदरसा में डोनेशन दिये, यह कंपनी अच्छी है, जो गफलत में, मतलब गल्ती से इनका प्रॉपगांडा का हिस्सा बन गई, यह उनकी भी लड़ाई है, वो इमाम के बारे में आप सोचो, वो मुफ्ती के ब because of, you know, of what has happened, सब सब मतलब अल्ला के उपर दुआ कर रहे हैं के भई या अल्ला यह सही नियत से दुआ कर रहे हैं के भई या अल्ला यह हीरा गूप अफ कंपनी को आप सच साबित कर दो, इनके पास पैसा निकले या पैसा मिले ताकि जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनके पैसा मिल जाए तो यह जो लड़ाई है न यह ऐसे लोगों की है, यह हीरा गोल्ड के साथ, हीरा गोल्ड के लिए और हीरा गोल्ड के साथ, कि भई सब की सब इन्वेस्टर्स हों की पैसा वापिस मिल जाए, यह लड़ाई कोई शाबाज भाई या AIM या असद भाई या शा सवाल था कि क्या आपा पैसा देगी लेकिन आज ये जो सवाल है ना इसको बदलने की जरूरत है सवाल ये होना चाहिए क्या क्या आपा पैसा दे सकती है स्लाम अलेकुम रह्मत अल्लाही परकरतु